नमस्कार दोस्तों, मैं शैलेंद्र एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel पर। दोस्तों, जब आप किसी बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं तो आप कंपेयर करते हैं Interest Rate को और आप प्रेफर करते हैं कि जहां पर Interest Rate कम हो वहां से आप लोन लें। लेकिन क्या आपको पता है कि कुछ जगह जैसे पर्सनल लोन, व्हीकल लोन्स आदि में आप कम Interest Rate चुनने के बावजूद अंत में बैंक को ज़्यादा भुगतान कर देते हैं। जी हाँ, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, आप कम Interest Rate चुनने के बावजूद ज़्यादा भुगतान कर देते हैं। और अगर आपको इससे बचना है तो आपको जानना होगा APR यानी कि Annual Percentage Rate. तो दोस्तों जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि क्या है APR और लाइव एग्जांपल से आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप ज़्यादा भुगतान करने से बच सकते हैं। दोस्तों नॉर्मल Interest Rate तो आपको पता ही है जो बैंक अपनी वेबसाइट्स पर दिखाते हैं या फिर आप जब बैंक विजिट करते हैं तो आपको Interest Rate बताया जाता है। लेकिन Interest Rate के अलावा आप बैंक को कई चार्जेस भी पे करते हैं, जिसमें अपफ्रंट फ़ी होती है, प्रोसेसिंग चार्जेस होते हैं, कुछ मामलों में इंस्पेक्शन फ़ी होती है, प्री क्लोजर चार्जेस होते हैं, और अगर आप प्रॉपर्टी मॉर्गेज करते हैं कहीं पर तो आपको लीगल चार्जेस और वैल्यूएशन चार्जेस भी देने होते हैं। और Annual Percentage Rate इन सब को कंसीडर करता है और टोटल जो आपकी कॉस्ट होती है किसी लोन की उसको Interest Rate के टर्म में आपको बताता है। दोस्तों APR में इंटरेस्ट के साथ इन सभी फी को जोड़कर कैलकुलेट किया जाता है और APR को कंपेयर करके आप बिल्कुल सही बैंक चुन सकते हैं। दोस्तों अमेरिका और अन्य विकसित देशों में ज़रूरी है, मैंडेटरी है वहाँ के लॉ के हिसाब से कस्टमर को APR बताना, वहाँ APR बताना कंपलसरी है। इंडिया में नहीं है दोस्तों, लेकिन आप स्वेच्छा से APR को कैलकुलेट कर सकते हैं और APR को मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा। लेकिन अगर आप APR का फॉर्मूला जानना चाहते हैं तो वह आपकी स्क्रीन पर यह रहा। इसमें फीस प्लस इंटरेस्ट जो आपने पे किया है उसको डिवाइड किया जाता है लोन अमाउंट से और इस टोटल फिगर को डिवाइड किया जाता है नंबर ऑफ डेज, जितने दिन आपका लोन चला है, इंटू थ्री सिक्सटी फाइव और इस पूरे को इंटू हंड्रेड कर दिया जाता है तो APR आ जाता है। लेकिन आपको इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है।
तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने एक्सिस बैंक का APR कैलकुलेटर निकाला है। आप Google में APR कैलकुलेटर सर्च कीजिए, आपको APR कैलकुलेटर मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप देखेंगे कि आप किसी बैंक गए, उस बैंक से आप बोलते हैं मुझे एक लाख रुपए का लोन लेना है, और वो लोन आप साठ महीने तक चलाते हैं, पाँच साल, और वहाँ पे मान लिया आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है नौ परसेंट, और आपको बैंक बोलता है कि जो लोन ओरिजिनेशन चार्जेस या प्रोसेसिंग फ़ी या अदर चार्जेस जो भी हैं वह टोटल आपको पाँच हज़ार रुपये पड़ेंगे। और आप अब इसको कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए, कैलकुलेट करा तो 11.22% आपका नेट APR आया, इतना आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ा ये चार्जेस मिला के। ओके, अब आप दूसरी जगह जाते हैं और दूसरा बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको 9.5 बताता है, यानी 0.5% ज़्यादा, लेकिन उसके चार्जेस मान लिया तीन हज़ार रुपये हैं पाँच हज़ार की जगह। और आप इसको दोबारा से कैलकुलेट करते हैं तो इसका कैलकुलेशन 10.82 आया, और लास्ट में जहां पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट कम था, प्रोसेसिंग चार्जेस ज़्यादा थे, वो 11.22 आ रहा था, और इस समय आपका 9.5 रेट ऑफ इंटरेस्ट के बावजूद आपका जो APR है 10.82 आ रहा है, 0.40% कम आपको देना पड़ रहा है उस जगह पर जहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है, लेकिन लोन जो प्रोसेसिंग चार्जेस एक्सेट्रा हैं वह कम है। तो इस तरीके से आप चार्जेस का ब्यौरा लेके APR कैलकुलेटर में नेट चेक कर सकते हैं कि क्या आपको टोटल कॉस्टिंग पड़ेगी। उसी तरीके से आपने देखा होगा, आप बजाज फाइनेंस जाते हैं, आपने बोला मैं पच्चीस हज़ार रुपये का टीवी लेता हूँ, आपको वो बोलता है बैंक आपको कोई जीरो Interest Rate लगेगा, लेकिन वो बोलता है आपकी प्रोसेसिंग चार्जेस लग जाएगी हज़ार रुपये। तो देखते हैं, आपने पच्चीस हज़ार रुपये का टीवी लिया, आपको वो बोलता है मैं आपको आप एक साल में दो दो हज़ार रुपये या ढाई हज़ार जो भी किस्त आती है दे देना। तो आपको वो एक साल का समय देता है पच्चीस हज़ार रुपये चुकाने के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट जीरो है, लेकिन वो बोलता है बस आपकी प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी मान लिया हज़ार रुपये। अब आप कैलकुलेट कीजिए, वो आपसे बारह परसेंट Interest Rate चार्ज कर रहा है। अगर आपसे वो कैलकुलेट करके प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं लेता तो आपका बारह परसेंट इंटरेस्ट आप इतना देते तो आप हज़ार रुपये ही भुगतान करते पच्चीस हज़ार रुपये के। तो देखिए कितना बड़ा फ़ायदा है APR को कैलकुलेट करने का। एक्चुअल में आपसे वो एनुअलाइज Percentage Rate ले रहे हैं आपको zero percent rate of interest बताने के बावजूद।
तो दोस्तों, यह फ़ायदा है APR को जानने का, APR को कैलकुलेट करने का। उम्मीद करूंगा कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी और आपके ये जानकारी काम आएगी जब आप आगे जाके लोन लेने के लिए जाएंगे तो आप APR को ज़रूर कैलकुलेट करिएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आगे भी फाइनेंशियल टॉपिक जानने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार, फिर मिलेंगे आपसे।